इस वीडियो से हम सीखेंगे पूर्ण संख्याएँ क्या होती है और इन्हें संख्या रेखा पर कैसे व्यक्त करें। हमारे जीवन में हम कई स्थितियों में गिनती यानी काउंटिंग करते हैं, जैसे कक्षा में विद्यार्थियों की गिनती, दिन, सप्ताह और महीनों की गिनती, चीजों की गिनती इत्यादि। जैसे ही हम गिनती करना शुरू करते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ इत्यादि संख्याएँ हमारे सामने प्राकृतिक रूप से आने लगती है। इस कारण हम गिनती गिनने वाली संख्याओं को प्राकृत संख्याएँ यानी नेचुरल नंबर्स कहते हैं। चूँकि प्राकृत संख्याओं की शुरुआत एक से होती है, इसलिए एक यह सबसे छोटी प्राकृत संख्या है। क्या आप बता सकते हैं सबसे बड़ी प्राकृत संख्या क्या होगी? विचार करें। गिनती कभी भी समाप्त नहीं होती। इसका मतलब प्राकृत संख्याएँ अनंत यानी इनफाइनाइट है। इस कारण सबसे बड़ी प्राकृत संख्या पता नहीं की जा सकती। अगर किसी प्राकृत संख्या में एक जोड़ा जाता है तो हमें उसकी ठीक अगली प्राकृत संख्या प्राप्त होती है, जो कहलाती है परवर्ती यानी सक्सेसर। जैसे तीन का परवर्ती चार और चार का परवर्ती पांच होता है। लेकिन अगर किसी प्राकृत संख्या से एक घटाया जाता है तो उसकी ठीक पहले वाली प्राकृत संख्या प्राप्त होती है, जो कहलाती है पूर्ववर्ती यानी प्रीडिसेसर। जैसे तीन का पूर्ववर्ती दो और दो का पूर्ववर्ती एक होता है। क्या आप बता सकते हैं एक का पूर्ववर्ती क्या होगा? सोचिए सोचिए। आइए इसे ज्ञात करें। मान लीजिए पेड़ पर पांच पंछी है। खाने की खोज में एक एक कर कुछ पंछी जाने लगते हैं। ये बचे चार, ये तीन, ये दो और यह एक। अगर यह एक पंछी भी उड़ जाएगा तो कितने पंछी बचेंगे? कोई भी नहीं। इसे संख्या में व्यक्त किया जाता है शून्य से। अब आप समझ ही गए होंगे कि प्राकृत संख्याओं की तरह शून्य भी हमारे लिए बहुत उपयोगी है। इसलिए हम प्राकृत संख्याओं में शून्य को मिलाकर संख्याओं का एक समूह यानी कलेक्शन बनाते हैं, जिसे कहा जाता है पूर्ण संख्याएँ यानी होल नंबर्स। इस तरह से अब हम एक का पूर्ववर्ती लिख सकते हैं शून्य।
पूर्ण संख्याओं की समझ बनाने के लिए संख्या रेखा यानी नंबर लाइन एक उपयुक्त माध्यम है। संख्या रेखा एक सरल रेखा यानी स्ट्रेट लाइन है, जिस पर संख्याएँ समान अंतर यानी इक्वल डिस्टेंस पर दर्शाई जाती है। समान अंतर कहलाता है मात्रक दूरी या इकाई दूरी यानी यूनिट डिस्टेंस। आमतौर पर संख्या रेखा को क्षैतिज रूप से यानी हॉरिजॉन्टली दर्शाया जाता है। संख्या रेखा पर बाएँ से दाएँ जाने पर संख्याओं का मान बढ़ता है, जबकि दाएँ से बाएँ जाने पर संख्याओं का मान छोटा होता जाता है। इस समझ से संख्याओं की तुलना यानी कंपैरिजन संख्या रेखा पर आसानी से की जा सकती है। पूर्ण संख्याओं की संख्या रेखा बनाने के लिए एक सरल रेखा खींचें और उस पर समान अंतर पर बिंदु अंकित करें। इन बिंदुओं को शून्य, एक, दो, तीन इत्यादि नाम देकर हम पूर्ण संख्याओं के लिए संख्या रेखा बना सकते हैं। इस तरह हमने सीखा पूर्ण संख्याएँ क्या होती है और इन्हें संख्या रेखा पर कैसे व्यक्त करें। अगले वीडियो में कुछ उदाहरणों से इसे अच्छे से जानेंगे। आज हम कुछ उदाहरणों से सीखेंगे पूर्ण संख्याओं यानी होल नंबर्स की तुलना कैसे की जाती है और इनके परवर्ती यानी सक्सेसर और पूर्ववर्ती यानी प्रीडिसेसर कैसे प्राप्त किए जाते हैं। उदाहरण, निम्नलिखित संख्याओं का परवर्ती और पूर्ववर्ती लिखिए। किसी संख्या में एक मिलाकर उसकी परवर्ती संख्या प्राप्त होती है। इसी तरह किसी संख्या से एक घटाकर उसकी पूर्ववर्ती संख्या प्राप्त होती है। इस तरह से 1350 में एक मिलाकर परवर्ती 1351 और एक घटाकर पूर्ववर्ती एक प्राप्त होगी। इस तरह से चार लाख आठ हज़ार नवासी में एक मिलाकर परवर्ती चार लाख आठ हज़ार नब्बे और एक घटाकर पूर्ववर्ती चार लाख आठ हज़ार अठासी प्राप्त होगी। अगला उदाहरण, संख्याओं के निम्नलिखित युग्मों यानी पेयर्स के बीच इनमें से उचित चिन्ह का प्रयोग करें और संख्या रेखा पर पहली संख्या दूसरी संख्या के किस दिशा में है यह भी व्यक्त करें। संख्या छह संख्या बारह से छोटी है, इसलिए छह संख्या रेखा पर बारह के बाईं ओर स्थित है।
संख्या सत्तर संख्या पचास से बड़ी है। इन्हें संख्या रेखा पर व्यक्त करने के लिए बिंदुओं के बीच उचित दूरी रखनी होगी। यहाँ हम दूरी 10 मात्रक यानी यूनिट्स रखेंगे। इस प्रकार अब संख्या रेखा पर संख्याएँ 70 और 50 व्यक्त की जा सकती है। संख्या रेखा से अब यह पता चलता है कि 70 संख्या 50 के दाईं ओर स्थित है। अगला उदाहरण, संख्याओं के निम्नलिखित युग्मों यानी पेयर्स के बीच कितनी पूर्ण संख्याएँ हैं? किन्हीं भी दो पूर्ण संख्याओं के बीच कितनी पूर्ण संख्याएँ हैं, यह पता करने के लिए पहले हम बड़ी संख्या से छोटी संख्या घटाते हैं, फिर आने वाले हल से एक और घटाते हैं। ऐसा करने पर हम ज्ञात कर पाएँगे कि दो और पाँच के बीच में दो पूर्ण संख्याएँ हैं। इसी प्रकार 45 और उनहत्तर के बीच कितनी पूर्ण संख्याएँ हैं, यह पता करने के लिए उनहत्तर ऋण पैतालीस ऋण एक का हल प्राप्त करेंगे। हल प्राप्त करने पर अब यह जाना जा सकता है कि इन दोनों संख्याओं के बीच तेईस पूर्ण संख्याएँ हैं। क्या अब आप तीन सौ बावन और छह सौ नवासी के बीच कितनी पूर्ण संख्याएँ हैं, यह पता कर सकते हैं? यह पता किया जा सकता है छह सौ नवासी ऋण तीन सौ बावन ऋण एक के हल से, जो होगा 336, यानी इन दोनों के बीच 336 पूर्ण संख्याएँ हैं। इन उदाहरणों से आज हमने पूर्ण संख्याओं की तुलना कैसे की जाती है और इनके परवर्ती और पूर्ववर्ती कैसे प्राप्त किए जाते हैं, यह सीखा। अगले वीडियो में हम पूर्ण संख्याओं से संबंधित मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे। आज हम देखेंगे पूर्ण संख्याओं से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएँ। मिथ्या धारणा एक, सबसे छोटी प्राकृत संख्या कौन सी है? कई बार प्राकृत संख्याएँ और पूर्ण संख्याओं के समझ में उलझन के कारण शून्य को सबसे छोटी प्राकृत संख्या समझा जाता है। यह एक गलत समझ है। सही समझ है प्राकृत संख्याएँ एक से शुरू होती है, इसलिए सबसे छोटी प्राकृत संख्या एक है। शून्य एक प्राकृत संख्या नहीं है, बल्कि यह एक पूर्ण संख्या है। मिथ्या धारणा दो, निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सत्य है? प्राकृत संख्याओं के संग्रह यानी कलेक्शन में शून्य मिलाकर पूर्ण संख्याओं का संग्रह यानी कलेक्शन प्राप्त होता है। इसका मतलब सभी प्राकृत संख्याएँ पूर्ण संख्याएँ होती हैं। कई बार यह गलत समझ होती है कि सभी पूर्ण संख्याएँ भी प्राकृत संख्याएँ होती है। यह गलत समझ है क्योंकि प्राकृत संख्याओं में शून्य नहीं आता।
मिथ्या धारणा तीन, किन्हीं दो पूर्ण संख्याओं के बीच कितनी पूर्ण संख्याएँ हैं, यह कैसे पता किया जाता है? कई बार यह गलत समझ बन जाती है कि बड़ी संख्या से छोटी संख्या घटाकर दो पूर्ण संख्याओं के बीच कितनी पूर्ण संख्याएँ हैं, यह पता लगाया जा सकता है। दो संख्याओं के बीच कितनी संख्याएँ हैं, यह पता करने के लिए बड़ी संख्या से छोटी संख्या और एक घटाना सही है, यानी कि ऑप्शन दो सही है। इस वीडियो से आज हमने देखी पूर्ण संख्याओं से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएँ। इन मिथ्या धारणाओं को दूर कर अब आपकी पूर्ण संख्याओं की समझ बन गई होगी। इस वीडियो से आज हम सीखेंगे संख्या रेखा यानी नंबर लाइन पर पूर्ण संख्याओं यानी होल नंबर्स का योग यानी एडिशन, व्यवकलन यानी सब्ट्रैक्शन और गुणन यानी मल्टीप्लिकेशन की संक्रियाएँ। पूर्ण संख्याओं की संख्या रेखा शून्य से शुरू होती है और अनंत तक चलती जाती है। चलिए जानते हैं संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं का योग कैसे व्यक्त किया जाता है। यहाँ देखिए, इस टोकरी में पाँच फल है। अगर इनके साथ दो और फल रखे जाएँ तो कितने फल होंगे? इसे प्राप्त करने के लिए हमें पाँच और दो को जोड़ना होगा। आइए इसे संख्या रेखा पर व्यक्त करें। पहली संख्या है पाँच, इसलिए हम संख्या रेखा पर पाँच से प्रारंभ करेंगे। चूँकि इसमें दो जोड़ना है, इसलिए हम दाईं ओर दो कदम पाँच से छह और छह से सात चलेंगे। कदम व्यक्त करने के लिए तीरों का प्रयोग करेंगे, जिनका सिरा दाईं ओर होगा। अंतिम तीर का सिरा बिंदु सात की तरफ़ इशारा करता है। इसी प्रकार पाँच और दो का योग सात है, यानी पाँच धन दो बराबर सात। अब चलिए जानते हैं संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं का व्यवकलन कैसे व्यक्त किया जाता है। मान लीजिए पाँच फलों से अगर हम दो फल निकाल लेते हैं तो कितने फल बचेंगे? इसे प्राप्त करने के लिए हमें पाँच से दो घटाना होगा। आइए इसे संख्या रेखा पर व्यक्त करें। पहली संख्या है पाँच, इसलिए हम संख्या रेखा पर पाँच से प्रारंभ करेंगे। क्या आप बता पाएँगे अब हमें किस ओर चलना चाहिए? सोचिए सोचिए।
चूँकि इस संख्या से हमें दो घटाना है, इसलिए हम बाईं ओर दो कदम पाँच से चार और चार से तीन चलेंगे। कदम व्यक्त करने के लिए तीरों का प्रयोग करेंगे, जिनका सिरा बाईं ओर होगा। अंतिम तीर का सिरा बिंदु तीन की तरफ़ इशारा करता है, इसलिए पाँच और दो का व्यवकलन तीन है, यानी पाँच ऋण दो बराबर तीन। अब चलिए जानते हैं संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं का गुणन कैसे व्यक्त किया जाता है। यहाँ देखिए, इस टोकरी में पाँच फल है। अगर इसके साथ इतने ही फलों की और दो टोकरियाँ रखी जाती है तो कितने फल होंगे? इसे प्राप्त करने के लिए हमें तीन गुणा पाँच करना होगा। आइए इसे संख्या रेखा पर व्यक्त करें। योग या व्यवकलन की तरह यहाँ हम पाँच से प्रारंभ नहीं करेंगे, बल्कि शून्य से प्रारंभ करेंगे। चूँकि पाँच फल तीन बार दोहराए गए हैं, इसलिए हम शून्य से प्रारंभ कर पाँच मात्रक दूरी यानी यूनिट डिस्टेंस के तीन कदम शून्य से पाँच, पाँच से दस और दस से पंद्रह चलेंगे। कदम व्यक्त करने के लिए तीरों का प्रयोग करेंगे जिनका सिरा दाईं ओर होगा। अंतिम तीर का सिरा बिंदु पंद्रह की तरफ़ इशारा करता है, इसलिए वह दी संख्याओं का गुणनफल यानी प्रोडक्ट है, यानी कि तीन गुणा पाँच बराबर पंद्रह। इस वीडियो में आज हमने सीखा संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं का योग, व्यवकलन और गुणन की संक्रियाएँ कैसे की जाती है। अगले वीडियो में हम इसके उदाहरण देखेंगे। आज हम देखेंगे संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं पर होने वाली निम्नलिखित गणितीय संक्रियाओं के उदाहरण। टेबल पर चार किताबें हैं। अगर उनके साथ पाँच और किताबें रखी जाए तो कुल किताबों की संख्या क्या होगी? संख्या रेखा पर इसका हल ढूंढें। यहाँ हमें चार को पाँच के साथ मिलाना है। सबसे पहले संख्या रेखा बनाएँ और शून्य से पंद्रह तक की संख्याएँ व्यक्त करें। आप संख्या रेखा पर कितनी भी संख्याएँ व्यक्त कर सकते हैं। पहली संख्या चार है, इसलिए हम संख्या रेखा पर चार का पता लगाएँगे। चूँकि हमें इसमें पाँच जोड़ना है, इसलिए हम चार की दाईं ओर इकाई दूरी यानी यूनिट डिस्टेंस के पाँच कदम चलेंगे। कदम व्यक्त करने के लिए दाईं ओर इशारा करने वाले तीरों का उपयोग करेंगे। चूँकि अंतिम तीर का सिरा नौ की ओर इशारा करता है, इसलिए चार और पाँच के योग का परिणाम है नौ, यानी कि टेबल पर अब नौ किताबें हैं।
उदाहरण, पवन के पास सात पेंसिल थी, उसने चंदा को चार पेंसिल दी। अब उसके पास कितनी पेंसिल है? संख्या रेखा पर इसका हल ढूंढे। शुरुआत में पवन के पास सात पेंसिल थी, जिसमें से उसने चार पेंसिल चंदा को दी। शेष पेंसिल की संख्या सात से चार घटाकर प्राप्त की जा सकती है। आइए इसे संख्या रेखा पर व्यक्त करें। एक संख्या रेखा बनाएँ और उस पर सात से अधिक संख्याओं को दर्शाएँ। पहली संख्या सात है, इसलिए संख्या रेखा पर सात का पता लगाएँ। दूसरी संख्या चार है, इसलिए सात से शुरुआत कर बाईं ओर इकाई दूरी के चार कदम चले। ध्यान दें कि घटाने के लिए हम बाईं ओर चलते हैं और जोड़ने के लिए दाईं ओर। चार कदम चलने के बाद हम संख्या तीन पर पहुँचते हैं। यह सात ऋण चार का जवाब है, इसलिए पवन के पास तीन पेंसिलें शेष हैं। उदाहरण, माँ ने अपने हरेक बच्चे अंकिता, सविता और निशा को चार रुपए दिए। क्या आप बता सकते हैं माँ ने बच्चों को कुल कितने रुपए दिए? संख्या रेखा पर इसका हल ढूंढे। दिए उदाहरण में बच्चों की कुल संख्या तीन है और प्रत्येक को चार रुपए मिलते हैं, इसलिए कुल धनराशि तीन गुना चार के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। आइए संख्या रेखा पर तीन गुना चार इस गुणन का हल ढूंढें। संख्या रेखा पर गुणन व्यक्त करने के लिए हमेशा शून्य से प्रारंभ किया जाता है। गुणन की पहली संख्या हमें बताती है कितने कदम चलने हैं और दूसरी संख्या बताती है कि प्रत्येक कदम के लिए कितनी दूरी रखनी है। यहाँ हमें प्रत्येक कदम चार इकाई दूरी का चलना है, इसलिए तीन गुना चार को व्यक्त करने के लिए शून्य से प्रारंभ कर दाईं ओर चार इकाई दूरी के तीन कदम चलेंगे। अंतिम कदम हमें संख्या बारह पर पहुंचाता है। यह तीन गुना चार का हल है। इस तरह से माँ ने अपने बच्चों को कुल बारह रुपए दिए। इस वीडियो में हमने देखे संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं पर होने वाली निम्नलिखित गणितीय संक्रियाओं के उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे संबंधित मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे। आज हम देखेंगे संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं पर होने वाली निम्नलिखित गणितीय संक्रियाओं से संबंधित मिथ्या धारणाएँ। मिथ्या धारणा एक एक धन चार संख्या रेखा पर किस प्रकार व्यक्त किया जाता है?
संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं का योग करते समय कई बार शून्य से प्रारंभ किया जाता है। यह एक गलत समझ है। इस समझ के साथ ऑप्शन एक यह गलत जवाब दिया जाता है। इसी तरह एक और चार का योग एक और चार के बीच तीर बनाकर भी व्यक्त किया जाता है। यह भी गलत समझ है। सही समझ है एक और चार का योग संख्या रेखा पर व्यक्त करते समय पहली संख्या से प्रारंभ कर इकाई दूरी यानी यूनिट डिस्टेंस के चार कदम दाईं ओर बढ़ाए जाते हैं, जिससे परिणाम पाँच प्राप्त होता है। इस समझ से ऑप्शन तीन यह सही जवाब है। मिथ्या धारणा दो, छह ऋण चार संख्या रेखा पर किस प्रकार व्यक्त किया जाता है? संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं का व्यवकलन व्यक्त करते समय कई बार छह ऋण चार के लिए छह से पाँच और पाँच से चार तक तीर बनाए जाते हैं। इस गलत समझ के साथ ऑप्शन एक यह जवाब दिया जाता है। इसी तरह छह ऋण चार का व्यवकलन छह से चार तक एक ही तीर बनाया जाता है। यह भी गलत समझ है। सही समझ है छह ऋण चार का व्यवकलन करते समय छह से प्रारंभ कर इकाई दूरी यानी यूनिट डिस्टेंस के चार कदम बाईं ओर बढ़ाए जाते हैं। चार कदम चलने के बाद हम संख्या दो पर पहुंचते हैं। यह छह ऋण चार का जवाब है। मिथ्या धारणा तीन, तीन गुणा दो संख्या रेखा पर कैसे व्यक्त करेंगे? कई बार संख्या रेखा पर गुणन व्यक्त करते समय पहली संख्या तीन से प्रारंभ किया जाता है और इकाई दूरी के दो कदम दाईं ओर बढ़ाए जाते हैं। यह गलत समझ है। गुणन करते समय शून्य से प्रारंभ करना सही समझ है। गुणन में पहली संख्या हमें बताती है कितने कदम चलना है और दूसरी संख्या बताती है कि प्रत्येक कदम के लिए कितनी दूरी रखनी है। इसलिए संख्या रेखा पर शून्य से शुरुआत कर दो इकाई दूरी के तीन कदम चलेंगे। इस समझ से हमें सही जवाब ऑप्शन दो प्राप्त होगा। कई बार इस सही समझ में उलझन के कारण दो इकाई दूरी के तीन कदम चलने के स्थान पर तीन इकाई दूरी के दो कदम चले जाते हैं। हालांकि इससे जवाब तो सही प्राप्त होता है, लेकिन यह एक गलत समझ है क्योंकि यह दो गुणा तीन दर्शाता है, जबकि हमें तीन गुणा दो दर्शाना है और इसलिए ऑप्शन तीन भी गलत जवाब है। इस वीडियो से आज हमने देखी संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं पर होने वाली निम्नलिखित गणितीय संक्रियाओं से संबंधित मिथ्या धारणाएं।